Hello everyone, welcome to cook with Seema. आज के इस वीडियो में हम हेल्दी ओट्स चीला बनाकर तैयार करेंगे। सुबह का ब्रेकफास्ट हो या फिर dinner हो, अगर आप झटपट और कुछ हेल्दी बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है और खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ ये काफ़ी देर तक आपको फिल रखती है और weight loss में भी हेल्प करती है। तो चलिए इसे बनाते हैं।
Healthy oats chilla बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कप इंस्टेंट ओट्स लिया है। मार्केट में अलग अलग ब्रांड्स के ओट्स अवेलेबल हैं, तो आप उनमें से कोई भी ले सकते हैं। और अब इसमें एक चौथाई कप हम बेसन ऐड करेंगे। एक कप पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करते समय बस ध्यान रखना है कि इसमें कोई गुठली नहीं बने। और अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप 10 से 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट दे सकते हैं। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाकर एक बार फिर से इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। तो फूल कर ओट्स सॉफ्ट हो गया है और इस तरह मिक्स करने से काफ़ी अच्छा बैटर रेडी हो जाता है। तो अब टाइम है इसमें सब्जियां ऐड करने का। तो सब्जियों में मैं यहाँ दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, दो बड़े चम्मच ही ग्रेट की हुई गाजर, दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई प्याज और दो बड़े चम्मच ही बारीक कटे हुए टमाटर ले रही हूँ। टमाटर को काटते समय मैंने इसके बीज अलग कर दिए हैं। एक छोटी चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में लें। और एक छोटी चम्मच बारीक कटे हुए अदरक डाल देंगे। और मसालों में इसमें स्वाद के अनुसार नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी ऐड की है। इसके साथ ही आधा चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। और इसे और भी चटपटा बनाने के लिए आधा चम्मच ही चाट मसाला ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो चाट मसाला की जगह नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हैं। और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मैंने यहाँ ये सब्जियाँ ली है, आप अपने पसंद के अनुसार कोई और सब्जी भी ले सकते हैं। बैटर हमारा काफ़ी थिक लग रहा है तो वन फोर्थ कप पानी इसमें और ऐड करेंगे और बैटर की कंसिस्टेंसी सही कर लेंगे।
तो बैटर हमारा अब बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब इससे चीला बनाना शुरू करते हैं। तो चीला बनाने के लिए मैंने तवा गर्म होने रख दिया है। थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर देंगे। और अब एक लेडल फुल चीले का बैटर लेकर और इसे तवे पर अच्छी तरह से फैला देंगे। तो इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं फैलाएं, अगर पतला फैलाएंगे तो फिर जब इसे हम पलटेंगे तो ये टूट जाएगा। तो इसलिए मीडियम थिकनेस का चीला इसे इस तरह से फैला दें। और एक से डेढ़ मिनट एक तरफ से सिकने के बाद थोड़ा सा घी डाल दें। किनारों पर भी थोड़ा सा घी हम अप्लाई करेंगे, जिससे चीला काफ़ी क्रिस्प बन के तैयार होता है। और तीन से चार मिनट बाद इसे हम पलट देंगे। और दूसरी तरफ से भी इसे मीडियम फ्लेम पर हम तीन से चार मिनट तक या अच्छी तरह से हल्का सा गोल्डन होने तक पकाएंगे। तो दूसरी तरफ से भी तीन से चार मिनट हो गए हैं। तो फ्लिप करने पर आप देख सकते हैं बहुत अच्छा गोल्डन क्रस्ट आ गया है चीले पर और अभी दोनों तरफ से अच्छी तरह से पक गए हैं। तो बस अब ये रेडी है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से फिर से हम दूसरा चीला बनने के लिए रख देंगे। बहुत ही इंस्टेंट रेसिपी है, झटपट बन के तैयार हो जाती है और प्रोटीन से भरपूर यह नाश्ता आपको काफ़ी देर तक फिल रखता है और फाइनली weight loss में भी हेल्प करता है। तो अगर आप कुछ हेल्दी खाना चाहते हैं, weight loss करना चाहते हैं या फिर आप डायबिटिक हैं या फिर कोई और हेल्थ कंडीशन है तो ये चीला आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ बहुत ही जल्द आपसे इसी तरह की नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।